आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following is true for nerve cells? पूछा गया है कि इन चारों में से नर्व सेल के लिए कौन सा ट्रू स्टेटमेंट है। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो फर्स्ट है they change their shape continuously, लेकिन जो nerve cells होते हैं वो एकदम से कांस्टेंट शेप के होते हैं और वहां पे कोई चेंज इन द शेप नहीं दिखाई देता है। वही नेक्स्ट है they are long and conveys message to different parts of the body, और ये बिल्कुल करेक्ट होता है क्योंकि अगर हम लोग nerve cells यानी न्यूरॉन्स का बात करते हैं तो इनका मेन क्राइटेरिया रहता है कि ये सिग्नल्स को ट्रांसफर करते हैं और सिग्नल्स को from one neuron to the next ये लोग जंप कर करके ऐसे पास ऑन करते हैं, जिसके वजह से nerve cells ही सिग्नल ट्रांसडक्शन के एकमात्र सहारा होते हैं। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन को टिक करेंगे जो कि करेक्ट हो जाएगा। वहीं नेक्स्ट बोला गया है they help in respiration and photosynthesis, लेकिन रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है स्टोमाटा और क्लोरोफिल या फिर क्लोरोप्लास्ट हम कह सकते हैं, और इसका रिलेशन जो है वो नर्व सेल से एकदम ही अलग है। तो इसलिए correct answer according to the neurons हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। जहाँ पे अगर हम लोग स्ट्रक्चर्स देखें तो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर जो है वो ऐसे स्टार शेप स्ट्रक्चर में दिखाई देता है, जहाँ पे एक लॉन्ग एक्सॉन होता है और लास्ट में यहाँ पे टर्मिनल एंड्स पाए जाते हैं, जिसके थ्रू हम कह सकते हैं कि मैसेजेस जो हैं वो ट्रांसमिट होते दिखाई देते हैं from the one neuron to the next, और इसी हिसाब से पूरे बॉडी में मैसेजेस जो हैं वो ट्रांसमिट हो जाते हैं। तो इसीलिए हमारा थर्ड ऑप्शन ही हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।